दोस्तों मिलिए डूगोंग से जिसे बहुत से लोग सीकाओ यानि की समुदरी गाय के नाम से जानते हैं डूगोंग हाथी के सबसे करीबी रिष्तेदार है लेकिन ये डॉल्फिन और वेल की तरही पानी में रहने मोले एक अस्तंधारी जानौर है लेकिन इसे सीकाओ इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये डॉल्फिन और वेल की तरह छोटी-छोटी मचलिया खाने के बजाए ताधरन गायों की तरह पानी के तल में उगने वले घास को ही खाते हैं अभी के समय में डूगोंग दुनिया के सबसे सनरचित जानौरों में से एक है जिनकी संख्या पूरी दुनिया में सिर्फ 10,000 के करीबी बची हुई है इनकी प्रजनन गती बहुत ही धीमी होने के कारण इनका सनरचन और भी आविस्तक है आज के समय में डूगोंग की पूरी दुनिया में सिर्फ 4 परजातिया पाई जाती हैं लेकिन 18-20 सदी में डूगोंग की और एक परजाती पाई जाती थी जिसे सेल्टर सीकाव के नाम से जाना जाता था लेकिन इनसानों के लालच की वज़ा से डूगों की इस परजाती का तेलो और मास के लिए इतना अंधधून सिकार किया गया कि ये परजाती पूरी तरह से विलुप्त हो गई